नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप लोग स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। हाजिर हूं मैं Hugh Allan की एक और इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ, जिसका नाम है kanta tiger. अब यह नाम एलन ने क्यों दिया इसको, इसे हम आगे जानेंगे। दोस्तों, हुआ यूं कि जिस टाइगर के बारे में एलन लिख रहे हैं, यह टाइगर अचानक खतरनाक हो गया। तो एक बार एलन अपने बरामदे में बैठ के चाय पी रहे थे। जैसा कि मैंने पहले की स्टोरीज़ में बताया, मध्य प्रदेश में मांदीखेड़ा में वो रहते थे। वहाँ पर उनके पास एक बड़ी सी स्टेट उन्होंने खरीदी थी। हालांकि आज़ादी के बाद बहुत सारे अंग्रेज़ या ज़्यादातर अंग्रेज़ यहाँ से चले गए थे, इवन कॉर्बेट भी चले गए थे। उसकी वजह ये थी कि एक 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 इस तरह की अफवाह या खबर फैली थी कि या जो लोग आज़ादी के आंदोलन में जेलों में गए हुए हैं ये बड़े ख़तरनाक हैं और जेलों से बाहर निकलने के बाद इन्हें जितने भी गोरे यहाँ दिखाई देंगे इन सबसे यह बदला लेंगे। इसी डर से सब लोग, सारे गोरे लोग यहाँ से चले गए, ज़्यादातर लोग। लेकिन एलन इसमें एक्सेप्शन थे, वो गए नहीं, बल्कि उन्होंने उसी समय बड़ी सी स्टेट मांदीखेड़ा में खरीदी और वहाँ खेती करने लगे। जानवरों को भी पाला था उन्होंने। आसपास के गांव के लोग उनके पास आते थे, ख़ासतौर से शिकार करवाने के लिए, जब किसी जानवर से उन्हें खतरा हो जाता था। तो इस दफ़ा भी एक बुजुर्ग व्यक्ति उनके पास आया था और उन्हें इस टाइगर के बारे में बता रहा था कि यह टाइगर जो पहले कभी-कभार जंगल में दिखाई देता था, लेकिन कभी भी वो पालतू मवेशियों को मारता नहीं था और नहीं वो गांव के चक्कर लगाता था। लेकिन अब यह टाइगर अक्सर गांव के मवेशियों को मार रहा है और रात को जो गांव था उनका, वो बेसिकली झुग्गी झोपड़ियों का बना हुआ गांव उस ज़माने में होते थे, तो उसके चारों तरफ जंगल था, उसमें चक्कर लगाता था गरजता हुआ। तो एलन ने पूछा उस व्यक्ति से कि आखिर वजह क्या है? तो उसने कहा वजह तो कुछ नहीं है, कोई विशेष वजह नहीं है इसके इतने खतरनाक होने की। तब उन्होंने पूछा कि ये कब से खतरनाक हुआ? तो तब एक कहानी उस बुजुर्ग ने बताई कि एक बार गांव के कुछ लोग बाहर निकले थे जंगल की ओर, तो गांव से कुछ दूर जंगल में जाने पे उन्हें दिखाई दिया एक सांवर मरा पड़ा है। जब उन्होंने इन्वेस्टिगेट किया उस इलाके को तो पाया कि यह किसी टाइगर की प्रॉपर्टी है, किसी टाइगर ने इसे मारा हुआ है।
तो लोगों में क्यूरियोसिटी जागी कि कल रात इसे मारा है तो आज फिर वो सांवर को खाने के लिए आएगा। लिहाजा उन्होंने प्लान बनाया गया कि गांव के पास में जो बाड़ है, सबके सब लोग उस बाड़ के किनारे बैठेंगे और उस बाड़ से एक ओपन जगह दिखाई देती है और शाम को जब टाइगर उस ओपन जगह से अपने शिकार की ओर जाएगा तो उन्हें वो दिखाई देगा। तो यह प्लान बना के सब लोग उस बाड़ के पास में बैठ गए छुप के और इंतज़ार करते रहे। अंधेरा हो गया, क्योंकि जाड़ों का मौसम था, ठंड भी बढ़ने लगी, तो लोगों को ये लगा कि अब टाइगर शायद वापस नहीं आएगा, लिहाजा वो लोग बारी बारी से वापस गांव में आने लगे। तो उस व्यक्ति का कहना था कि जब लास्ट व्यक्ति वहाँ से आ रहा था गांव की ओर, तब उन्हें ये रियलाइज हुआ कि शायद टाइगर पहले ही अपने किल पर आ चुका है किसी और रास्ते से और वहाँ पर कुछ टाइम से वो खा रहा है। लेकिन तभी एक आवाज़ उन्हें सुनाई दी। इस प्रकार की आवाज़ थी जैसे किसी लाठी से किसी पेड़ के तने पर जोर से स्ट्राइक किया गया हो। और इस आवाज़ के साथ ही टाइगर की बहुत बड़ी रोर आई। उसके बाद वो रोर पे रोर देता रहा और ये सब लोग डर के अपने अपने घरों में बंद हो गए। उस टाइम बाद टाइगर जंगल से आया और इनके घरों के चक्कर लगाने लगा। काफ़ी देर तक वो दहाड़ते हुए गांव के चक्कर लगाते रहा। उसके बाद वो जंगल में चला गया। उसके बाद कई रातों तक टाइगर गांव के पास आता था, गांव के चक्कर लगाता था, डेमोन्स्ट्रेट करता था और फिर जंगल में चला जाता। इसी बीच गांव के कुछ लोगों ने बताया कि जब वो किसी हट के बिल्कुल पास से गुजरता है तो हल्की सी उसकी गुर्राहट सुनाई देती है चलते हुए। बड़ी दहाड़ के अलावा वो हल्की गुर्राहट भी करता है। अब इस बात से एलन की समझ में एक चीज़ आई कि हो न हो किसी ने उस पर गोली मार रखी है। उस इलाके में बहुत सारे लोग थे जिनके पास अनलाइसेंस्ड बंदूक थी, पैलेट गन्स थी, और उनमें से किसी ने फायर कर दिया टाइगर पर और उसके पैर में या बॉडी के किसी पार्ट में वो चोट लग गई, जिससे वो गुस्सा हो गया।
तो जब ये बात उस बुज़ुर्ग से एलन ने पूछी तो उसने कहा, कहाँ साहब, गांव में किसके पास गन है और कहीं से हम बोरो भी नहीं कर सकते हैं, इतना पैसा हमारे पास नहीं है। हालांकि गांव में कुछ बदमाश लोग हैं जो टाइगर की स्किन को बेचने के लिए या उसे पाने के लिए कुछ इलीगल काम, इलीगल तरीके अपनाएंगे, लेकिन गन का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो जब एलन ने ये सारी कहानी सुनी तो उन्होंने निश्चय किया कि खुद जाके उस इलाके में इन्वेस्टिगेट करेंगे, देखेंगे कि कहाँ इसके पैरों के निशान हैं। तो जहाँ पर टाइगर को खाते हुए ये लोग सुन रहे थे, जहाँ से टाइगर ने दहाड़ मारनी शुरू करी, वहाँ जब गांव के लोग दूसरे दिन गए तो उन्होंने पाया कि टाइगर ने वहाँ पर बहुत सारी झाड़ियों को जड़ से उखाड़ रखा था और आसपास के जितने पेड़ थे उनके तनों को अपने नाखूनों से और मुंह से चबा रखा था। शायद ही उस इलाके में कोई पेड़ उसने छोड़ा हो जिसे उसने अपने पंजों से जिस पर निशान न बनाए हों या जिसके बार को उसने नोचा न हो। तो जब दूसरे दिन एलन उस इलाके में गए, उन्होंने टाइगर के पैरों के निशान देखे तो काफ़ी बड़े निशान थे और उससे लग रहा था कि काफ़ी बड़े साइज़ का यह टाइगर है। लेकिन एलन कहते हैं कि उसका साइज उन्हें अट्रैक्ट नहीं कर रहा था, बल्कि अट्रैक्ट ये चीज़ कर रहा था कि ऐसा लग रहा था कि टाइगर अपने अगले दाहिने पंजे पर कुछ ज़्यादा वेट दे के चल रहा है और उसके बाएं पंजे का निशान कहीं-कहीं पर दिख रहे थे, लेकिन हल्के दिख रहे थे। तो इसका मतलब ये था कि टाइगर इंजर्ड है, उसके बाएं कंधे पे कहीं चोट लगी है, जिसकी वजह से वो अपने अगले वाले बाएं पैर को ज़मीन पर नहीं रख पा रहे। तो ये उनका डिडक्शन था। तो टाइगर के घायल होने के कुछ दिन बाद एक बड़ी घटना हुई। जिस दिन घायल हुआ हो उस दिन से कई दिन बीत गए। टाइगर डेमोन्स्ट्रेट करता था, रात को फिर दिन में जंगल में चला जाता था। लेकिन अब एक बड़ी घटना हुई कि दिन में मवेशियों को लेके जंगल में गए थे उसी गांव के लोग, तो अचानक उनके बीच में एक टाइगर आ गया। उसके सामने जो गाय पड़ी थी उसको उसने मार दिया। उसके अलावा तीन और जानवरों को घायल कर दिया, जिनमें से शाम होने तक दो और मर गए, यानी कि कुल तीन जानवर मर गए, एक बुरी तरह से घायल हो गया।
और इसके बाद उसने उस तीन जानवरों को घायल करने के बाद वापस गया वो उस गाय को जिसको उसने मारा था, उसे खींच के ले गया पास के नाले में और वहाँ उसने कुछ पार्ट उसका खाया और फिर वहाँ से चला गया। कि एक चीज़ इस घटना के बाद और हो गई थी इस टाइगर के साथ, ये बड़ा चालाक हो गया था। ये जानवरों को मार रहा था, मवेशियों को, और फटाफट खाता था जितना भी खा सकता था, उसके बाद चला जाता था और दूसरी बार कभी भी अपने शिकार पर वापस नहीं लौट रहा था। यानी कि उसका जो पहला एक्सपीरियंस था उसके बेसिस पे वो ये सारी चीज़ें कर रहा था। तो जाहिर था टाइगर को अब मारना या उसे देख पाना लोगों के लिए कठिन हो रहा था और लोगों को आशंका हो रही थी कि टाइगर इस प्रकार कितने दिन तक ऑपरेट करेगा और न जाने उनके कितने मवेशियों को मारेगा। इस बीच वो तीन बार करीब देखा गया था और दो बार जो झुंड, जानवरों का झुंड जंगल में चरने के लिए गया था, वो एकदम चौकन्ना हो गया था। यानी कि जो जानवर चर रहे थे वो बिल्कुल घबरा गए थे। जाहिर था उन्हें कोई स्मेल आ गई थी और इसका मतलब ये था कि हो न हो टाइगर उनके कहीं आसपास था। तो कुछ दिनों बाद एलन को वो घटना सुनाई दी जिसका उन्हें डर था। उन्हें ये बताया गया कि टाइगर उस जगह से जहां पर वो ऑपरेट कर रहा था करीब चार मील दूर उनके स्टेट की तरफ मूव कर गया दूसरे गांव में, और इसी बीच गांव से एक व्यक्ति गायब हो गया। जो व्यक्ति गायब हुआ वो मवेशियों को चराने वाला एक उनका ग्वाला था। दिन में उनके सारे जानवर जंगल में घूम रहे थे और दिन में किसी ने इस बात को नोटिस नहीं किया। शाम को धीरे धीरे जब सारे मवेशी एक एक करके घर में आ गए, लेकिन उनके साथ उनको चराने वाला व्यक्ति नहीं आया, तो लोग जाहिर था आशंकित हुए और दूसरे दिन सुबह जाके उन्होंने उसकी खोजबीन की जंगल में। पूरे जंगल को छान लिया, न कहीं उसके कोई कपड़े का शेड मिला, न कहीं कुछ उसके बॉडी के पार्ट्स मिले, न कहीं कोई हड्डी का टुकड़ा मिला, यानी कुछ भी उस व्यक्ति के बारे में जानकारी नहीं मिली। और जो जानवर उनके चरने के लिए गए थे उनमें से सबके सब जानवर सही सलामत वापस आ गए थे।
अब जब इस व्यक्ति के गायब होने की खबर फैली तो बड़ी तेज़ी से फैली उस इलाके में। अब लोगों ने प्रिकॉशंस लेने शुरू कर दिए। लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते थे तो साथ में भाले या तीर तलवार लेके जाते थे और ग्रुप बनाकर जाते थे। और उसके अलावा जो जानवर उनके थे उनको उन्होंने जंगल में चराना बंद कर दिया था। उनको ओपन मैदानों में वो चराते थे और अकेला कोई व्यक्ति नहीं चराता था, बल्कि लोगों का एक ग्रुप उनको चराने के लिए जाता था और किसी भी जानवर को किसी झाड़ी या झाड़ियों के आसपास नहीं जाने देते थे। तो एलन कहते थे कि ये प्रिकॉशंस अच्छे थे, लोग प्रिकॉशंस ले रहे थे, लेकिन इसके कुछ सही और गलत साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते थे। सही इफ़ेक्ट्स ये थे कि कोई इंसान मारा नहीं जाएगा। गलत इफ़ेक्ट्स ये थे कि ये टाइगर दिन पर दिन भूखा होते जा रहा है। अब वो ऐसी जगह लोगों को ढूंढेगा जहाँ उसे लगेगा कि लोग बिल्कुल अनअवेयर हैं उसकी प्रेजेंस से। और इस बीच एलन ने कोशिश की कि कुछ बेट्स को और बांधेंगे। जब वो ये दूसरे बेट्स को बांधने की प्रोसेस में थे तो उनके पास तेंदुखेड़ा गांव से कुछ लोग आए उन्हें ये बताने के लिए कि उनके गांव पर, उनके गांव में एक मवेशियों के झुंड पर एक टाइगर ने हमला कर दिया। यह गांव ज़्यादा दूर नहीं था एलन की स्टेट से, लिहाजा वो उनके साथ गए। वहाँ जब वो पहुँचे तो उस इलाके को मुआयना किया उन्होंने और देखा कि कहीं कोई मरा हुआ जानवर नहीं है, कहीं कोई ड्रैग मार्क नहीं है। उसके बाद गांव वालों से पता किया कि कौन सा जानवर मरा है, तो पाया गया कि कोई जानवर मरा नहीं, बल्कि एक बैल जो था उसके पिछले पैर पे टाइगर के पंजों के निशान लगे हुए थे और उनसे खून बह रहा था। तो इससे एलन एक कंक्लूजन पे पहुंचे कि शायद ये टाइगर अब कमज़ोर हो गया भूख से और जानवरों को मारना इसके बस की बात नहीं रह गई। इसका मतलब यह है कि यह एक और ख़तरा बढ़ता जा रहा है इंसानों के लिए, क्योंकि अगर उसने पहले इंसान को मारा है जो कि जिसके बारे में कोई जानकारी मिली नहीं, तब उसे यह पता चल जाएगा कि इंसान को मारना कितना आसान है कंपेयर टू जानवरों के। लेकिन जब उन्हें यह लगा कि इस झुंड पर हमला हुआ है टाइगर का, तो इसका मतलब यह है कि वो अभी मैनीटर बना नहीं, अभी वो जानवरों की ओर उसका ध्यान है। तो अब एलन ने निश्चय किया कि वो दोबारा इस इलाके में जाएंगे जहां आज टाइगर पर, टाइगर ने जानवरों पर हमला किया है या वो दिखा है।
एलन गए वहाँ, उन्होंने पूरे इलाके का सर्वे किया और कोशिश की कि उन्हें टाइगर के कुछ न कुछ निशान मिल जाएं जिससे वो उसके पीछे जाए। अभी वो कहते हैं कि दिन का करीब दो घंटे का उजाला था, लिहाजा उन्होंने सोचा कि वो इस टाइगर को अगर ढूंढ सकें तो बहुत अच्छा रहेगा। जो लोग मवेशियों को लेके गए थे उस समय, वो उन्हें बता रहे थे कि टाइगर साउथ की ओर गया है। लेकिन एलन कहते हैं कि उन पर यकीन करना भी मुश्किल था, क्योंकि जब टाइगर वहाँ पर उन्हें दिखा था वो सब बहुत एक्साइटेड हो गए थे। तो उन्होंने एक्चुअल में टाइगर को जाते हुए देखा या नहीं देखा, ये कहना बड़ा मुश्किल है। लिहाजा उन्होंने अपने ढंग से एरिया का निरीक्षण किया और चलते चलते वो एक ऐसी जगह पर पहुंचे जहाँ पर पानी का छोटा सा तालाब था। वहाँ पर पानी के तालाब में उन्हें टाइगर के पैरों के निशान दिखे, यानी कि टाइगर उस जगह आया था और उसने पानी भी पिया था। लेकिन पानी को देख के उन्हें ये लग रहा था कि पानी जिस ढंग से शांत था कि टाइगर यहाँ अभी नहीं आया, बल्कि उसको गए हुए काफ़ी टाइम हो चुका है। लिहाजा वहाँ से उन्हें कोई उम्मीद नहीं थी कि आसपास कहीं टाइगर छुपा होगा। वो काफ़ी देर तक वहाँ पर खड़े रहे सुनसान और कोशिश करने लगे कि जंगल में कहीं से उन्हें किसी तरह की अलार्म कॉल सुनाई दे, लेकिन कुछ भी नहीं सुनाई दिया। लिहाजा उन्होंने दोबारा उस एरिया का चक्कर काटना शुरू किया। चक्कर काटते काटते वो कैसी जगह पर पहुंचे जहां पर उन्हें टाइगर के पैरों के निशान बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहे थे। और जब उन्होंने इसके अगले बाएं पंजे का निशान देखा तो बिल्कुल भौचक के रह गए। वो इतना बड़ा निशान बना था, बिल्कुल मॉन्स्टर्स लग रहा था। जितना नॉर्मल पैरों का निशान होता है उससे करीब तीन चार गुना बड़ा बना हुआ था। जाहिर था कि टाइगर का पैर सूजा हुआ था, उसमें सूजन थी जिसकी वजह से वो उसे अच्छी तरह से ज़मीन में नहीं रख पा रहा था। अब उन्होंने और क्लोजली उन पैरों का निशान का मुआयना करना शुरू किया तो उन्हें दिखा कि वहाँ पर कुछ मक्खियाँ बैठी हुई हैं। जहाँ जहाँ पर लेफ्ट पैर का निशान पड़ा हुआ है वहाँ पर मक्खियाँ बैठी। जाहिर था कि कोई ऐसी चीज़ थी जो मक्खियों को अट्रैक्ट कर रही थी। वो एक ही चीज़ हो सकती है कि टाइगर का जो पैर सूजा है उसमें पस भरा होगा जो अब बाहर निकल रहा है। प्रकृति खुद ही उसे लगता है हील कर रही। तो एलन को ये लग रहा था कि इस तरह अगर उसका पैर हील हो जाएगा तो शायद अब वो मैनीटर नहीं बनेगा, बल्कि वापस कैटल किलिंग की ओर ही जाएगा।
अब चूँकि अब धीरे धीरे रात हो गई थी, लिहाजा एलन वापस आ गए। अब कुछ दिन और बिना किसी घटना के बीत गए थे, किसी मवेशी पर कोई हमले की खबर नहीं आई या टाइगर को किसी ने देखा भी नहीं। तो एक दिन सुबह सुबह वो अपने बरामदे में बैठ के चाय पी रहे थे, तो उन्होंने सुना कुछ दूर से कुछ चीखने चिल्लाने की आवाज़ आ रही। यह आवाज़ धीरे धीरे उनकी तरफ बढ़ी और उनके घर के पास में आ गई। तो उन्होंने देखा कि दो लोग दौड़ते हुए आ रहे हैं उनके पास। तो एलन बरामदे से उतरे और उन लोगों के पास गए, उनसे पूछा क्या हुआ। सारी घटना को सुनने के बाद और कुछ अपना लॉजिक लगाने के बाद एलन इस कहानी पर पहुँचे कि टाइगर शायद कुछ दिनों से उस जंगल में मूव कर रहा था और चूंकि वो जानवरों को मारने में अपने आप को असमर्थ पा रहा था, वजह ये थी कि वो कई दिन से भूखा था, जिससे उसके बॉडी में ताकत कम हो गई थी और उससे भी बड़ी वजह ये थी कि उसका एक पैर घायल था, जिसकी वजह से वो अपनी पूरी ताकत के साथ किसी जानवर को नहीं मार पा रहा था। उसका सबूत ये था कि पिछले जो उसने कोशिश की थी उसमें एक जानवर के पैर को उसने पकड़ने की कोशिश की। तो इस घटना में ये हुआ कि ये टाइगर अब जो अकेले रास्ते हैं जंगल के या जो बैलगाड़ियों के चलने वाले रास्ते हैं उसके आसपास छुपा रह रहा था, शायद वेट कर रहा था इजी शिकार का। तो जब वो बहुत भूखा था तो उसने सुनी आवाज़ दूर से कुछ बैलगाड़ियों के चलने की और धीरे धीरे वो आवाज़ बढ़ती गई। तो ये टाइगर भी उस तरफ बढ़ा जहाँ से आवाज़ आ रही थी। तो उसने देखा कि छह बैलगाड़ियों का एक कन्वॉय उसकी तरफ आ रहा है। जो लोग बैलगाड़ी चला रहे थे वो बेखबर थे इस बात से। तो उनमें से सिर्फ जो सबसे आगे वाली बैलगाड़ी में जो ड्राइवर बैठा था वो उसे ड्राइव कर रहा था, बाकी पीछे वाले उसे फॉलो कर रहे थे और बाकी जो लोग थे वो कंबल ओढ़ के नींद में सो रहे थे। तो चलते चलते वो जंगल में एक जगह आगे वाले कार के ड्राइवर ने देखा कि सामने बीच रोड में एक टाइगर खड़ा है। पहले तो उसको समझ में कुछ आया नहीं, फिर उसने गौर से देखा, उसके लालटेन की आवाज़ रोशनी में वो दिखाई दे रहा था और उसके कुछ ही देर बाद टाइगर ने उस बैलगाड़ी पर हमला कर दिया। उस हमले से दोनों बैल बित के और रास्ते से किनारे चले गए और इस चूंकि गा, पूरी गाड़ी लोडेड थी लकड़ियों से, वो गाड़ी क्रैश कर गई वहाँ पे और उनमें से एक बैल फ्री हो गया।
फ्री होके वो जंगल की ओर जा रहा था तो वही उस टाइगर के हाथ पड़ गया और टाइगर ने उसे दबोच लिया। और बाकी सब लोगों ने बैलगाड़ी को पलटा और वापस लौट आए, जब तक टाइगर उस बैल को मार रहा था या उसे खा रहा था। तो चूँकि घटना कल रात की थी, एलन अपनी राइफल लेके चल पड़े उनके साथ। वहाँ जाके उन्होंने पूरे एरिया को देखा। उन्होंने पाया कि आखिरकार किस पेड़ के हमले से पहले किस पत्थर के पीछे टाइगर छुपा हुआ था। जब उन्होंने वहाँ पर ज़मीन को देखा तो दो चीज़ें दिखी उन्हें अजीब किस्म की। एक तो उन्हें एक बॉल से दिखाई दी जिसमें कुछ लगे हुए थे बाल, और दूसरे उन्हें एक लकड़ी का एक टुकड़ा दिखाई दिया। लकड़ी का टुकड़ा उठाया जो अभी भी लाल जिसमें खून लगा हुआ था, उनकी समझ में नहीं आए क्या है। उन्होंने सोचा हो सकता है जो बैलों को मार रखा है उस बैल के सींग में ये चीज़ लगा होगा और इसलिए गिर गया। और दूसरा जो बॉल उन्होंने बालों वाला बॉल देखा वो टाइगर के अगले पैर से गिरा हुआ था। तो अभी तक जो समझ रहे थे कि टाइगर के पंजे में चोट है सिर्फ, लेकिन अब इस बात से निष्कर्ष निकलता था कि उसके बॉडी में भी कहीं और भी चोट है जहाँ से ये बॉल टाइप की चीज़ निकली हुई। बहरहाल उन्होंने उस उन चीज़ों को ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। उसके बाद वो वापस आ गए। इस घटना को बीते दो दिन और हो गए, लेकिन इस बात से एलन को यह एक एक चीज़ उनके दिमाग में आई कि ये टाइगर जो है अब जो ये मेन रास्ते हैं या अकेले रास्ते हैं लोगों के चलने वाले, उनके इर्द गिर्द ही रहेगा और इसी तरह से सरप्राइज अटैक करेगा ये बैलगाड़ियों पर। तो इस घटना के दो दिन बाद एलन उसी रास्ते पर जा रहे थे। उनके साथ था उनका जान पहचान का व्यक्ति जिसका नाम भुट्टू था, जो उनके साथ लाफिंग लेपर्ड के मारने में साथ था। उनके साथ दो बैल थे, अजाक्स और मार्श। दोनों को उन्होंने जुए से बांध के जोता हुआ था और एक डंडा उनके बीच से लटकाया हुआ था और वो उसी रास्ते पर चल रहे थे। एलन के हाथ में राइफल थी, भुट्टू के हाथ में भी एक शॉटगन थी। एक लालटेन जो थी उनके पास वो उन्होंने बैलों के बीच में लटका रखी थी और उसी की रोशनी में वो चारों तरफ देख रहे थे। एलन की राइफल में टॉर्च भी लगा हुआ था। इस प्रकार वो उस रोड में चल रहे थे जहाँ पर लास्ट अटैक टाइगर ने बैलों पर किया हुआ था और उन्हें उम्मीद थी कि आज भी इन बैलों को देख के या सुन के टाइगर अटैक करेगा।
वो उस रास्ते पर घूमते रहे। एक घंटा बीत गया, दो घंटा बीत गया, तीन घंटा बीत गया, आधी आधी रात पूरी हो गई, लेकिन टाइगर का कहीं नामो निशान नहीं, कोई इंडिकेशन नहीं जंगल में टाइगर के होने का। फिर अचानक एलन को रियलाइज हुआ कि उनसे शायद गलती हो गई। गलती ये होगी कि उन्होंने बैलों के गलों में घंटी नहीं बांधी। अच्छा, एक बात और थी यहाँ पर, एलन कहते हैं कि ये जो बैल उन्होंने दो चुने हुए हैं, ये बैल नॉर्मल नहीं थे, इनको बिल्कुल ट्रेन किया गया था जंगल में टाइगर्स को ढूंढने के लिए। बचपन से इनको ट्रेन किया गया था, जैसे लोग बाग कुत्तों को ट्रेन करते हैं। इस लिहाजा वो कहते हैं कि अगर टाइगर अटैक करेगा तो नॉर्मल बैल को जैसे मारता है वैसे इनको नहीं मार पाएगा। इसी विश्वास के साथ वो चल रहे थे, लेकिन अभी तक उन्हें कोई इंडिकेशन नहीं मिला। तो उन्हें रियलाइज हुआ कि उनसे शायद गलती हो गई, वो चलने में कोई शोर उनसे हो नहीं रहा, गाड़ी है नहीं उनकी, सिर्फ जुए पर एक डंडा लटका हुआ है और बैलों के गलों में घंटी भी नहीं है, और भुट्टू और उन्होंने जो जूते पहन रखे हैं वो रबर सोल्ड हैं। अगर टाइगर कुछ दूर भी होगा रास्ते से तो बगैर आवाज़ सुने कैसे आएगा। यह बात उन्होंने भुट्टो को बताई तो भुट्टो कहने लगा कि यह बात आपने पहले क्यों नहीं बताई मुझे। तो एलन ने इसका कोई जवाब नहीं दिया। बहरहाल फिर वो आगे चलने लगे। तो एलन कहते हैं कि भुट्टो ने इस बीच बैलों की स्पीड बढ़ा दी, उनको तेज़ी से हाँकने लगा। उन्होंने पूछना मुनासिब नहीं समझा, वो भी चलते रहे। तो कुछ दूर आगे चलने पर वो कहें, अचानक भुट्टो रुक गया बैलों के साथ और उसने इशारा किया रास्ते के एक तरफ। उनके इशारा, उसका इशारा देखते ही एलन चौकन्ने हो गए। उन्होंने कहा क्या है, देखो देखो। एलन ने राइफल ले लिया हाथ में और बिल्कुल रेडी मोड में उस तरफ घूरने लगे, लेकिन उन्हें कुछ दिखाई नहीं दिया। उन्होंने फिर भुट्टो से कहा मुझे कुछ दिखाई नहीं दिया। उनका देखो ये पुरानी बैलगाड़ी पड़ी है। उनका यार कैसे स्टूपिड आदमी हो, मैंने समझा टाइगर है, बैलगाड़ी है, क्या करें इसका। अरे आप ही तो कह रहे थे कि हमें शोर करना है चलने में। तब एलन को रियलाइज हुआ कि भुट्टो क्यों रोका। फटाफट जो गाड़ी गिरी हुई थी वहाँ पर जब टाइगर ने अटैक किया था पहली बैलगाड़ी पे, वो उसे छोड़ के वहाँ चले गए थे, जिनकी भी गाड़ी थी। उस गाड़ी को वापस लाया गया। उसका एक टायर थोड़ा गड़बड़ हो रहा था, उसे ठीक करने में कुछ मिनट लगे उन्हें। उसके बाद बैलों पर उनको जोत दिया गया और यूं ही वो चलने लगे। अब ये बैलगाड़ी काफ़ी आवाज़ कर रही थी और काफ़ी दूर तक इसकी आवाज़ सुनाई दे रही, और सावधानी से एलन और भुट्टो भी पीछे पीछे चलने लगे।
चलते चलते करीब करीब चार बज गए होंगे सुबह के। अब ये लोग कुछ थका हुआ महसूस करने लगे। तो एलन ने भुट्टो से कहा कि काफ़ी रात हो गई, थकान भी हो गई है, अब चाय पी लें। तो उन्होंने थर्मस से चाय निकाली, चाय पी, उसके बाद पाइप निकाला। जब वो पाइप को एंजॉय कर रहे थे तो ये एजाक्स और मार्स उनसे कुछ आगे निकल चुके थे। तो अचानक उन्हें मार्स के रंभाने की आवाज़ सुनाई दी और साथ में टाइगर की घुर्राहट भी सुनाई दे रही थी। उन्होंने फटाफट राइफल पकड़ी एलन ने और भुट्टो ने अपनी गन पकड़ी, दोनों उस तरफ दौड़े। दौड़ते दौड़ते जब वो उनके काफ़ी पास में पहुंच गए तो कुछ उन्हें वहाँ पर कुछ चीज़ हिलती हुई दिखाई दे रही थी। जाहिर था टाइगर ने अटैक किया था, वो कोशिश कर रहा था बैल को दबाने की, और ये बैल कोई नॉर्मल थे नहीं, वो पूरी लड़ाई लिए हुए था। लेकिन इसी बीच एलन ने अपने राइफल लगे पर लगे हुए टॉर्च को जलाया और टॉर्च की रोशनी में देखा कि जो टाइगर है वो बैल के ऊपर चढ़ा हुआ है और उसे दबाने की कोशिश कर रहा है। और जो ही उसने ये रोशनी देखी, जो ही वो उस रोशनी की तरफ घूरने लगा और कुछ ही सेकंड में एलन ने फायर कर दिया। फायर करते ही एलन टाइगर उछला वहाँ से और एक तरफ गिर गया। कुछ देर तक उनकी आंखों से ओझल हो गया। फिर दोबारा टॉर्च की रोशनी में एलन ने उसे ढूंढ लिया। वो गिरा था और ट्विचिंग कर रहा था, अपनी सांसें गिर रहा था। जो फायर हुआ था वो बिल्कुल फेटल था। और इसी बीच जो बैल गिरा हुआ था मार्च, वो उठा और अपनी सींगों से ज़मीन में गुस्से से ज़मीन को खोदने लगा। तो जब इन्हें ये रियलाइज़ हो गया कि टाइगर मर गया है, तो पहले बैलों की तरफ गए, उनको शांत किया। जब वो शांत हो गए तब ये टाइगर की तरफ बढ़े एलन और भुट्टो। उन्होंने इंश्योर किया कि टाइगर मरा हुआ है। उसके बाद उसको एग्जामिन करने लगे। उन्हें आशंका थी कि पहली शायद बुलेट शॉट इसे लगी हुई है कहीं पर, जिसकी वजह से इसका लेफ्ट शोल्डर इंजर्ड है। लेकिन पूरा मुआयना करने के बाद उन्हें कहीं कोई बुलेट चोट मिली नहीं, सिवाय अपनी जो उन्होंने मार रखी थी उसके अलावा। जो बायां पंजा था अब भी पूरी तरह सूजा हुआ था। जब उन्होंने गौर से उसे देखा तो उन्होंने देखा पंजे से थोड़ा ऊपर एक घाव है जो बिल्कुल रेड हो रहा है। जब उसके ऊपर उन्होंने हाथ फेरा तो उन्हें लगा कुछ नुकीली चीज़ इसके अंदर है।
तो एलन ने चाकू निकाला जेब से और भुट्टो को दिया और उससे कहा, उसमें चीरा लगा के देखो क्या है। भुट्टो ने फटाफट चीरा लगाया तो उसके अंदर से उन्हें जो मिला उससे उनकी पूरी थ्योरी चेंज हो गई। उसके अंदर से एक एरो हेड मिला था, तीर का जो सिरा होता है। तो जो अभी तक एलन ने थ्योरी बनाई थी सोच के, उस उस बुजुर्ग आदमी की स्टोरी सुन के, पहले तो उन्हें ये लगा था कि इसको कोई गोली लगी है लेफ्ट शोल्डर में, लेकिन वो भी नहीं था। फिर उन्हें ये लगा था कि शायद इसके पैर में कोई कांटा चुभा है, क्योंकि जब ये वहाँ पहली रात को खाने के लिए आया था और लोग बाग बाढ़ के किनारे से इसका वेट कर रहे थे, तो शायद कोई जंगली कांटा अचानक इसके हाथ में चुभ गया। क्योंकि जब एलन ने इसके निशान देखे थे पानी के पूल के किनारे, तो उस मॉन्स्ट्रस निशान के बीच में इन्हें एक नुकीली चीज़ भी दिखाई दे रही थी, तो जाहिर था वो कांटा चुभा था। तो जब इन्होंने बताया था लोगों को कि कांटा चुभा है, तो तब से इसका नाम kanta tiger वहाँ लोगों ने रख दिया, कांटा बाघ। लेकिन आज जब एलन ने ये सारी चीज़ें देखी तब उनके लिए बिल्कुल आसान हो गया कि एक्चुअल में हुआ क्या था। उन्होंने स्टोरी के सारे पीसेस को साथ में जोड़ा था। ये था कि गांव के लोग गए थे जब उन्होंने सांबर को, मरा हुआ सांबर देखा था, और उनमें से कोई व्यक्ति एक पेड़ में बैठ गया था और जो स्टिक से पेड़ के तने पर मारने की आवाज़ सुनाई दी, उस व्यक्ति ने कहा था और कुछ नहीं था बल्कि पेड़ से एक तीर छोड़ा गया था जो उसके पंजे से थोड़े ऊपर लगा था और सीधे उसके मांस में अंदर घुस के पंजे से बाहर निकल गया था। ऊपर वाले पार्ट को टाइगर ने शायद उसी समय काट के फेंक दिया हो जिस समय वो अपना गुस्सा इजहार कर रहा था। दूसरे वाले पार्ट को उसने बाद में निकाला जब उसने पहली बैलगाड़ी पर हमला किया, उससे कुछ देर पहले शायद उसके, क्योंकि तब तक उसका पंजा सूज चुका था, उसके अंदर मवाद भरा हुआ था, उसे दर्द भी हो रहा था, अंदर से खुजली भी शायद हो रही होगी, तो उस समय उसने अपने दांतों से उसे निकाल के या काट के बाहर निकाल। लेकिन जो एरो हेड था अभी भी उसकी बॉडी में, उसके पंजे के अंदर एम्बेडेड था। पता नहीं कितने दिन उसे ठीक होने में लगते। लेकिन ये जो स्टोरी उस बुजुर्ग आदमी ने उनको सुनाई थी वो उसने सही नहीं सुनाई थी। उसने यह बात बड़ी टैक्टफुली एलन से छुपा दी थी कि उनके ही किसी साथी ने उस टाइगर पे हमला किया था तीर से, जिसके बाद टाइगर गुस्सा हो गया था। तो ये सब लोगों की एक मिलीजुली कहानी थी। उन्होंने कहानी बनाई कि अचानक एक टाइगर गुस्से वाला हो गया है इस इलाके में और वो ख़तरनाक बन गया है। पता नहीं वजह क्या है, क्या हुआ उसे। सच्चाई उन्होंने छुपा दी। तो चूंकि अपने किसी साथी का ये कसूर था, उसको छुपाने के लिए उन्होंने पूरी बात बताई नहीं। तो दोस्तों, ये थी कहानी kanta tiger की। इसमें भी ये बात साबित होती है कि जब टाइगर्स या किसी जंगली जानवर पर केयरलेसली हमला किया जाता है तो उसकी ज़िंदगी तो दूभर हो ही जाती है, साथ में अगर वो इस तरह का जानवर हो जैसे टाइगर या लेपर्ड या भालू, वो इंसानों के लिए भी बहुत ख़तरनाक हो जाता है। यानी कि इनडायरेक्टली जिस व्यक्ति ने उसे घायल किया, उसके बाद अगर ये टाइगर किसी इंसानों को मारता है तो वो व्यक्ति घायल करने वाला इसके लिए जिम्मेदार है। तो दोस्तों, ये थी कहानी आज की। जल्दी ही एक और स्टोरी के साथ फिर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।